तो हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारियों में लगे होंगे, ठीक है। बट जैसा कि हर बार abhimanu IAS आपके लिए कुछ हटके लेके आता है, उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए टॉप फाइव तो हमारा चल ही रहा है, वो तो आपके ऐसा ही रहा है। बट अब आपके पास क्या आ रहा है, UPSC CSAT के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं उनको हम डिस्कस कर रहे हैं डे बाय डे, यानी पार्ट बाय पार्ट। मैं ऐसा नहीं कर रहा कि पूरा पेपर एक ही दिन में ले आया और आपको एक घंटे दो घंटे का मटेरियल दे देना, नहीं, मैं पच्चीस से तीस मिनट की ऐसी खास वीडियो ला रहा हूँ जिसमें बहुत बढ़िया तरीके से हम छः से सात क्वेश्चन एक में निपटाते हैं, यानी करते हैं। और इंपॉर्टेंट, कोई हल्का क्वेश्चन मैं बिल्कुल नहीं लेके आता, मैं वो क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ जो अच्छे लेवल के हैं और जिनका आने वाले एग्जाम से कोई लेना देना है। Because आपको बताऊं आज के लेक्चर में क्या खास है, आपको ये पता चलेगा कि दो हज़ार तेईस में जो क्वेश्चन आए थे ना, वो कहाँ से आए थे। कंफर्म है एक से दो क्वेश्चन आज आपको ऐसा दिखेगा जिसने दो हज़ार तेईस का पेपर दिया था या जिसने हमारी एनालिसिस देखी थी। मैं कंफर्म कह सकता हूँ कि एक से दो क्वेश्चन, मिनिमम एक से दो क्वेश्चन वो आपको मिलेगा दो हज़ार तेईस के पेपर में, कंफर्म है, मुझे याद है, मुझे अच्छे से पता है। बट what was change, चार साल का गैप था, उन्नीस के बाद तेईस, तो एक स्टेप का भी गैप था। वो क्या था मैं आपको लेक्चर में बताऊंगा, क्लियर। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज मत भूलिए स्टूडेंट्स, क्लियर। चलिए अब देखो, अगर आप अभी स्टार्ट करेंगे तो फायदा आपको, इसीलिए abhimanu IAS CSAT का एक अर्ली बैच लेके आया आपके लिए, जिसकी डिटेल्स मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा ताकि छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन भी आपकी मिस ना हो। क्लियर बच्चों? बेटा सबसे पहली बात क्या, समझो मेरी बात, सबसे पहली बात क्या मेरे पास, इसकी टाइमिंग्स क्या है, तीन से लेके थ्री पी एम से लेके कितनी है इसकी टाइमिंग, साढ़े चार। क्लियर, तीन से लेके साढ़े चार। ये बैच जो है फोर डेज अ वीक रहने वाला है, मतलब हफ्ते में चार दिन इसकी क्लासेस होंगी आपका कम से कम, ठीक है। टोटल लेक्चर कितने हैं, एक सौ अस्सी प्लस। और एक बात और बताऊं, ये तीस मिनट है मेरे पास इसके लिए एक्स्ट्रा, यहाँ पे मैं आपसे करूंगा बातें, सिर्फ बातें करूंगा आपसे मैं। तो तकरीबन तकरीबन ये जो आपका लेक्चर रहता है तीन से लेके पाँच बजे तक रहता है कम से कम। तो तीस मिनट बातें करेंगे, क्या बातें करेंगे बताऊंगा अभी थोड़ी देर में, थोड़ा सा वेट कीजिए, वेट करना अच्छा होता है, है ना। वो कहते हैं ना दाग अच्छे हैं, बस तो वेट अच्छा है। नेक्स्ट है मेरे पास, देखो इसमें क्या मिलने वाला है एक्चुअली बेटा, ये ऑनलाइन प्लस ऑफलाइन बैच आपका। चाहें तो आप हमारे हेड सेंटर मोहाली में आके इसको लगा सकते हैं या आप घर बैठे भी इसे अवेल कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लिंक सारे के सारे <coughs> डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप कहोगे सर सारे के सारे, बताऊंगा भाई धीरे धीरे, एक लिंक का पता चल गया, फुल कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। अब ये नब्बे लेक्चर जो हैं ये तो मैं क्लास में लाइव करा रहा हूँ आपको अभी, जिसमें पचास आपके क्वांट के हैं, पच्चीस आपके लॉजिकल के होंगे और इंग्लिश के पंद्रह। सब अलग अलग टीचर्स हैं, अपनी अपनी फील्ड में महारत हासिल किए हुए। क्लियर? नेक्स्ट आपके पास प्रीवियस ईयर लेक्चर्स, वो कितने बेटा आपके पास? पंद्रह आपके पास प्रीवियस ईयर लेक्चर्स हैं। क्लियर? एमसीक्यू प्रैक्टिस सेशन कितने आपके पास? पचास से ज़्यादा एमसीक्यू सेशन हैं आपके पास। और लाइव मेंटरशिप सेशन जिसके सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है एस्पिरेंट को, एस्पिरेंट को वो क्या है मेरे पास? मेंटरशिप सेशन, जिसमें आपकी बहुत सारी कठिनाइयों का हल आपको बहुत ही ईजीली मिल जाएगा। आपको लगेगा ये काम कैसे करें, ये काम कैसे होना चाहिए, इस टाइम क्या करना चाहिए, वो सब इसमें। कोई डाउट हो तो इस नंबर पर nine five one triple seven one six five one में कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, आप दोनों में व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आपको पूरा सोल्यूशन मिलेगा। ठीक है, ये तो बता दिया मैंने आपको बैच में। इसको छोड़ के क्या मिलेगा? आप कहोगे सर इसको छोड़ के बहुत कुछ मिल रहा है जी, ये तीस मिनट बातें करनी है, क्यों करनी है अभी तो बताना पड़ेगा ना आपको, बता तो दिया बातें करनी है, अब दिमाग घूम रहा होगा कैसे बातें करनी है। सुनो जरा, आपको वो एकली वीकली शेड्यूल मिलता है, वीकली शेड्यूल मिलेगा आपको, जिसमें हम क्या करेंगे, हम बताएंगे भी आने वाले आपके लेक्चर्स कौन से हैं। डन। आपके पास वीकली शेड्यूल मिलेगा तो आपके पास लेक्चर होगा। जब आप अभिमन्यु से जुड़ेंगे तो पोर्टल पे आपको लेक्चर शो होने शुरू हो जाएंगे आपके कोर्स के, वहां से आप लेक्चर देखेंगे। अब देखो इसमें क्या है, सबसे पहले आपको तीन चीजें मिलेंगी। सबसे पहले lecture PDF, lecture PDF, number दो रिसोर्सेज, नंबर तीन पे आपको क्या मिलेगा? लेक्चर प्रैक्टिस शीट। मतलब जो इस लेक्चर में कराया उसी को मैं पीडीएफ फॉर्मेट में डाल लूंगा और वैसे ही क्वेश्चन आप घर पे इजीली प्रैक्टिस कर सकते हैं। नेक्स्ट डे क्लास में जो तीस मिनट बातें करनी है ना, यहाँ पे आपकी प्रैक्टिस शीट को हम सॉल्व करेंगे, या जिन प्रश्नों में आपको दिक्कत होगी हम उन प्रश्नों को लेके आगे चलेंगे। समझ आई बात? तो ये करेंगे हम इस फुल फ्लेज बैच के अंदर। अब इतना करने के बाद भाई कौन बोलेगा कि मेरा एग्जाम क्लियर नहीं होगा? डेफिनेटली क्लियर होगा बेटा, मैं कह रहा हूँ कंफर्म क्लियर होगा अगर अच्छे से मेहनत की जाएगी। खाली बैच लेने से कुछ नहीं होगा, आपको हमारा सहयोग देना पड़ेगा, सहयोग देना पड़ेगा, हमें डेडिकेशन देनी पड़ेगी, टाइम देना पड़ेगा। समझ आ गई बात? जब भी सारी चीज़ें साइमल्टेनियसली चलेगी। वो होता है ना, मशीनरी होती है, अलग अलग गरारियाँ होती हैं, अगर एक गरारी भी बंद होगी तो समझ लो मशीन रुक गई, तो सबको बराबर चलना पड़ेगा। क्लियर? तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दूसरा लिंक कौन सा मिलेगा? दूसरा मिलेगा आपको।
इस व्हाट्सएप ग्रुप का, जिसके अंदर आपको क्या मिलेगा, जिसके अंदर आपको वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी जो आईएएस के चैनल पे या आपके एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी है। क्लियर? कोई वीडियो आ गई, कोई शॉर्ट आ गया, कुछ भी, सब इसमें अपने आप अपडेट हो जाएगा। क्लियर? चलिए भाई आज चलते हैं हमारा 2019 का पार्ट फोर को डिस्कस करना है। काफ़ी समय हो चुका है, काफ़ी बता दिया आपको मैंने। A family has two children along with their parents. The average of uh, the average weight of uh, children and their mother is 50 kg. देखो दो चिल्ड्रन, मतलब उसने बोला एवरेज वेट, मतलब children one children two plus mother divided by three is equal to कितना मेरे पास 50 के जी। मतलब children one plus children two plus weight of mother कितना हो गया 150 के जी हो गया मेरे पास। सिंपल सिंपल इक्वेशन है, बस इसको मुझे समझना है कैसे करनी है। Clear? The average weight of children, actually children ठीक है, चिल्ड्रन फादर मतलब children one plus children two plus father divided by three, ये कितना होना चाहिए मेरे पास 52 के जी। मतलब children one plus children two plus age of father is how much 156 K G. Clear? बात सुनो जरा, if the weight of the father is 60 KG, अगर फादर का वेट 60 के जी है, यानी यहाँ पे पुट कीजिए children plus children two is how much 156 minus sixty, यानी कितना हो गया 94 के जी। हाँ जी कितना हो गया 94, छप्पन, नाइन्टी सिक्स सॉरी, हाँ जी एक सौ छप्पन माइनस आठ, छप्पन के चार बचे, ठीक है, एक सौ सॉरी नाइन्टी सिक्स आएगा, नॉट सो नाइन्टी सिक्स आ गया। अच्छा अब क्या बोल रहा है वो मेरे को, आ, वो मेरे को कह रहा है जी then weight of the mother, देखो children plus children two ninety six आ गया, यानी ninety six plus weight of mother is how much one fifty, तो वेट ऑफ मदर कितना आ गया one fifty minus ninety six is how much fifty four K G, option number D is right answer. Clear? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ रहे हैं, लाइक शेयर सब्सक्राइब चलना चाहिए। चलो भाई ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा गया था तेईस में, जहां तक मुझे थोड़ी सी उम्मीद है, या बाईस में। Suppose you have sufficient amount of rupees currency in three denomination one, ten and fifty, how many different ways can you pay a bill of one zero seven? मैं डिटेल में बताऊंगा, देखो आप देखो भाई सबसे पहली बात, अगर मैंने एक रुपए के सात नोट लिए या सात कॉइन लिए तो मेरे पास कितने पैसे बचे?
तो मेरे पास कितने पैसे बचे? देखो तो मैं क्या कर सकता हूँ भाई, दस रुपए के दस सिक्के ले लो, हो गया एक सौ सात। Condition number one. Condition number two में क्या करोगे, इसको वन गुना सेवन रहने दो। फिर आप क्या कर सकते हो, दस रुपए के पाँच प्लस पचास का एक हो सकते हैं। नेक्स्ट में इसको ऐसा कैसा रहने दो, प्लस पचास गुना दो हो गया एक सौ सात। पहली कंडीशन आ गई ये क्लियर, बिकॉज मुझे दस और पाँच के नोटों को ये नहीं कहा भाई तीनों होने चाहिए, ना भी हो क्या फर्क पड़ेगा। अच्छा नेक्स्ट देखो, अगर मैं ऐसे करूँ एक गुना सत्रह, ठीक है, एक ही हो गया, प्लस कितना बचा, दस गुना आठ कर दूँ और दस गुना नौ, सॉरी नब्बे प्लस सत्रह कितना हो गया भाई, एक सौ सात, ठीक है। फिर इसको ऐसे ही रहने दो, एक गुना सत्रह प्लस दस गुना चार प्लस पचास गुना एक। चलेगी बात, सोच के देखिए क्या ये क्लियर है? बिल्कुल जी क्लियर है। नेक्स्ट क्या आएगा, एक गुना सत्ताईस प्लस दस गुना आठ। नेक्स्ट क्या कर सकता हूँ, एक गुना सत्ताईस प्लस दस गुना तीन प्लस पचास गुना एक। इसके अलावा यहाँ से कोई केस नहीं निकल सकता। क्या कोई और केस है जो इसका बन सकता है? कोई केस नहीं बन सकता। नेक्स्ट देखो, वन वाले हो गए भाई, ये वाले हो गए और ये कितने हो गए, तीन दो पाँच दो सात। One into thirty seven plus दस गुना सात, सत्तर और सैंतीस एक सौ सात। Clear. Again one into thirty seven plus दस गुना दो प्लस फिफ्टी इंटू वन, ठीक है। नेक्स्ट कितना आ गया, one into forty seven plus दस गुना छः, तो one into forty seven plus दस गुना एक प्लस पचास गुना एक, पचास साठ चार सौ और एक सौ सात, ठीक है जी। नेक्स्ट कितना होगा, one into fifty seven plus दस गुना पाँच। अच्छा क्या फिफ्टी सेवन का दूसरा केस बन सकता है, one into fifty seven plus पचास का एक नोट या पचास का एक कौन, तो टिल फिफ्टी सेवन हमारे दो दो केसेस बनते जाएंगे। फिफ्टी सेवन के बाद क्या होगा देखो जरा ध्यान से देखिएगा, One into sixty seven plus दस गुना चार, बाकी यहाँ लिख देता हूँ, one into seventy seven plus दस गुना तीन, one into eighty seven plus दस गुना दो, one into ninety seven into plus दस गुना एक और वन इंटू एक सौ सात। ये सारे केसेस बनाने का रीज़न क्या था, डायरेक्टली बता सकता था कोई शॉर्टकट लेके। रीज़न ये था कि आपको एक्चुअली में समझ आएगी हो क्या रहा है। तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, टोटल केसेस कितने, option number C eighteen. That was very outstanding question. Clear? चलिए चलो भाई, consider two statements S1 and S2 followed by a question. S1 P and Q both are prime number. अच्छा, P और Q both prime number हैं। S2 क्या कह रही है, P plus Q is an odd integer. P plus Q odd integer. अच्छा, क्वेश्चन क्या, is P into Q is an odd integer? नहीं, कभी भी नहीं हो सकता। देखो P और Q अगर मेरे प्राइम है, दो ले लो तीन ले लो प्राइम हो गए, दो प्लस तीन प्राइम हो गया। मैं अगर कंसीडर करता हूँ दो और तीन मेरे प्राइम नंबर है दोनों के दोनों, तो दो प्लस तीन पाँच हो गया, बिल्कुल ऑड इंटीजर हो गया। तो क्या दो गुना तीन मेरे पास ऑड इंटीजर आया? बिल्कुल भी नहीं आया। S one alone to sufficient answer the question, S two alone sufficient answer the question, both S one and S two take together to sufficient the answer the question, both S one S two necessary. तो आंसर क्या होगा मेरा? एक ऑड इंटीजर हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, तो एस टू आएगा आंसर इसका सिर्फ। क्लियर? चलिए, इजी क्वेश्चन था, थोड़ा सोचना पड़ा बस इसमें। ऐसा क्वेश्चन आपके 2023 के पेपर में देखने को मिला, ध्यान से देखिएगा, ऐसा था क्वेश्चन। तो 19 से उठाया हुआ क्वेश्चन 23 में डाल दिया उन्होंने, तो छोटा सा आंसर था, अंतर था। Number 136 is added to five B seven, तो 136 को मैंने फाइव बी सेवन के साथ ऐड किया। क्लियर? ओ सॉरी, चलिए, number 136 is added to five B seven and the sum is obtained seven A three. वो क्या कह रहे हैं, इसी नंबर 136 को फाइव बी सेवन में ऐड कर दें and the sum obtained is seven A three. मतलब क्या है इस बात का, where a and b are integers, it is given that seven A three is exactly divisible by three. बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखो उसने क्या बोला भाई, वन थर्टी सिक्स को फाइव बी सेवन में ऐड करो और जो रिजल्ट है ना मेरे पास क्या आना चाहिए मेरा, सेवन ए थ्री। अच्छा, और जो सेवन ए थ्री है ना, ये एग्जैक्टली डिविजिबल बाय किससे, थ्री से। तो चलिए चमत्कार देखते हैं इस क्वेश्चन कैसे करना है। देखो सबसे पहले ऐड करो छः सात तेरह तीन करीबन, इसका मतलब ये तो कंफर्म हो गया। अब मुझे एक बात बताओ, मैं सिंपल से आपसे एक बात पूछूं, यहाँ पे मुझे सात चाहिए, सात कैसे आएगा? जब पाँच छः यहाँ से कुछ कैरी होके वन आएगा, इसका मतलब यहाँ पे कोई ऐसा नंबर आएगा तीन एक चार, यहाँ पे दस से बीस के बीच में कोई नंबर आने वाला है, ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस उन्नीस सॉरी कुछ भी हो सकता है, दस भी हो सकता है, बट डिपेंड करेगा कि क्या वो नंबर तीन से डिविजिबल है। देखो अगर मैंने यहाँ पे सात पुट किया, सपोज करो ए मेरा सात आता है, सात सात चौदह तीन सत्रह, खत्म बात नहीं होता। अगर मैं बी को आठ पुट करूं, अगर मैं बी को आठ पुट करता हूं तो ये कितना आ गया आठ नौ दस ग्यारह एक बारह, यानी यहाँ पे कितना आएगा दो, तो ए कितना आ गया मेरा, ए मेरा दो आया। अगर ए मेरा दो आ गया तो ए कितना होगा सात दो नौ तीन बारह, बारह बटे दो कितना होता है, सॉरी बारह बटे तीन कितना होता है, चार कट गया, तो answer is option number D eight. Clear? तो ये बहुत ईजी क्वेश्चन था भाई, कोई मुश्किल क्वेश्चन नहीं था। अगर आप कहोगे सर ये मुश्किल क्वेश्चन है तो फिर आसान क्वेश्चन क्या होगा बच्चों? क्लियर? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, अच्छा क्वेश्चन था काफी। तो आंसर है मेरे पास आठ, बिल्कुल सही आंसर है इसका। चलिए फटाफट नोट कीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूँ मैं। समझ आ गया? आना भी चाहिए समझ, इतना बढ़िया समझाया भाई। चलो, Sunita cuts a sheet of paper into three pieces. Length of first piece is equal to the average of the three single digit odd prime numbers. मतलब मेरे पास ए, मैं मानता हूँ भाई ए एक्स वाई जेड तीन वैल्यूज हैं, एक्स आ गया, वाई आ गया, जेड आ गया। क्लियर? एक्स क्या बोल रहा है, दो प्लस तीन प्लस पाँच, क्या कह रहे हैं, एक मिनट, ऑड बोला है ना उसने, single digit odd prime number, तो दो नहीं आएगा भाई, तो तीन प्लस पाँच प्लस सात डिवाइडेड बाई तीन, तो पंद्रह बटे तीन कितना आ गया, पाँच आ गया। चलो मतलब पहली तो पहला नंबर मेरा आ गया, ठीक है। क्या बोल रहा है, length of the second piece is equal to, मतलब वाई किसके इक्वल है, equal to that of first plus x plus one third length of the third, यानी जेड बाय, तो वाई कितना आ गया मेरे पास, y plus z by three, यानी कितना आ गया पंद्रह प्लस जेड बाई तीन इज इक्वल टू वाई, ये वाई आ गया मेरे पास। चलिए, the third piece is as long as other two pieces, यानी z is equal to x plus y, ऐसा कुछ हो गया। अच्छा z की अगर यहाँ पे वैल्यू पुट करूँ कुछ बनेगा, देखो z की वैल्यू अगर यहाँ मैं पुट करूंगा x प्लस वाई, तो 15 प्लस Z की वैल्यू कहाँ पुट की? इस इक्वेशन में। मुझे कुछ दिखा? बिल्कुल दिखा। इज इक्वल टू कितना आ गया? थ्री वाई। तो फिफ्टीन प्लस एक्स कितना? Five is equal to three y minus of y. तो ट्वेंटी इज इक्वल टू कितना आ गया? टू वाई। वाई कितना आ गया? टेन। अगर वाई टेन आ गया तो ये कितना आ गया? Five plus ten is equal to fifteen. ठीक है, अब वो मुझे क्या कहना है, सिक्सटीन लग रहा है शायद, वो फिफ्टीन करते हैं उसको हम। क्या कह रहा है वो, the length of the original sheet five plus ten plus fifteen, option number D thirty, option number D. Clear. <coughs> चलिए जरा नेक्स्ट क्वेश्चन में चल रहा हूँ मैं। चलिए जी, how many triplets one y z satisfy the equation x plus y plus z is equal to six? कैसे करेंगे? How will you do this question? देखो इसका एक फॉर्मूला होता है भाई, n minus one C r minus one. N क्या है मेरे पास? जो सम होगा, है ना, सिक्स माइनस वन, आर मेरे पास क्या होगा? Total number of terms, three minus one, यानी कितना हो गया? वरना फिर क्या करोगे भाई, आपको पुट करके देखना पड़ेगा one two three three two one ऐसे करके। क्लियर? तो डायरेक्टली फॉर्मूला याद करो तो five factorial upon three factorial two factorial, यानी five four into three factorial upon three factorial into two into one. Answer is ten, option number D. Clear? चलिए होपफुली क्लियर होगा क्वेश्चन। चलिए let us move on to the next question. बहुत अच्छे क्वेश्चन है ये और एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है, डायरेक्टली याद रखिएगा। चलिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है बट ये काफी इजी क्वेश्चन है। An eight digit number four two five two seven four six B leaves remainder, मतलब four two five two seven four six B मतलब पूरा जीरो आएगा। अब इसको डिवाइड तो करके देख नहीं सकता मैं, मुझे तीन की डिविजिबिलिटी पता होनी चाहिए भाई। क्या है तीन की डिविजिबिलिटी? कि sum of digit must be divisible by three, यानी चार दो छः पाँच ग्यारह दो तेरह सात बीस चार चौबीस छत्तीस, thirty plus B divided by three. अब क्या कैसे क्वेश्चन क्या कह रहा है, how many values of B are possible. तो बी को आप जीरो पुट करो, आप तीन पुट करो, आप छः पुट करो, आप नौ पुट करो, डिविजिबल हो जाएगा। तो कितना आंसर आ गया? ऑप्शन नंबर सी फोर। अब बताओ दो हज़ार तेईस का पेपर कहाँ से था? कहीं ना कहीं प्रेरित है पिछले पेपरों से। आपने ढंग से प्रीवियस ईयर तो किए नहीं, फिर क्या कैसे करोगे भाई क्वेश्चन? क्लियर? तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ मत भूलिए। चलिए।
चलिए नेक्स्ट है मेरे पास माइक्रो कोर्सेज, जो तीसरा और फाइनल लिंक है जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाला है। अब माइक्रो कोर्स क्या होता है बताओगे मेरे को जरा? माइक्रो छोटा कोर्स, छोटा कोर्स, इसका कॉन्सेप्ट abhipedia लेके आया सिर्फ और सिर्फ। क्लियर? तो स्टूडेंट माइक्रो कोर्स ऐसा एक आपके पास प्लेटफॉर्म है जहां पे आप क्या कर सकते हैं, आप, आप अपना मनचाहा कोर्स चूज कर सकते हैं, मतलब टॉपिक चूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं जरा एक बार, चलिए हम करेंगे choose exam civil services, clear. चलिए देखिए जैसे यहाँ पे सारे सब्सक्रिप्शन हैं, यहाँ सारे वीडियो कोर्सेज हैं, टेस्ट कोर्सेज, और ये मेरा है माइक्रो कोर्स। क्लियर? चलिए यहाँ पे अपना दस चीज़ का मोबाइल नंबर डालेंगे तो अपने आप टीम आपसे जुड़ जाएगी व्हाट्सएप या, और यहाँ से भी आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं जो ऑफिशियल है हमारा। क्लियर? जैसे math and mental ability, logical reasoning and analytical ability, English comprehension आपके पास, जैसे मैथ एंड मेंटल एबिलिटी आपके पास, जैसे बेटा मैं बात करूँ आपसे सिंपल, जैसे मेरे पास नंबर सिस्टम है ऑलमोस्ट ट्वेंटी टू परसेंट आ रहा है, बट इससे ज़्यादा ही वेटेज है इसकी। ठीक है, बीस के अराउंड क्वेश्चन आए थे लास्ट ईयर भी, तो फिर घबराने वाली कोई बात नहीं, आप कीजिए। तीन सौ चौबीस रुपये में दस लेक्चर्स हैं, नो वेब नोट सर, चार सौ इक्कीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है इसमें। जैसे सिंप्लीफिकेशन की बात करें पंद्रह से सोलह परसेंट आ रहा है इसके अंदर, आप छः मिनट का ट्रायल भी ले सकते हैं, एक सौ सत्रह एम सी क्यूज़ हैं, एक वेब नोट्स है, वेब नोट्स में थ्योरी पार्ट मिलेगा, इन क्वेश्चन का अच्छे से सोल्यूशन भी है आपके पास, और आपको आप एक टेस्ट की तरह भी इन एग्जाम इन सॉरी क्वेश्चंस को दे सकते हैं। क्लियर? जैसे परसेंटेज, परमुटेशन, कॉम्बिनेशन सब कुछ अवेलेबल है हमारे पास। नेक्स्ट जैसे हम बात करूँ logical reasoning and analytic ability की, जैसे पजल टेस्ट इंपॉर्टेंट है आपके, रैंकिंग का नोट से हर साल क्वेश्चन आ रहा है, इनके भी छः छः मिनट के ट्रायल है, इन यहाँ पे भी वेब नोट्स हैं आपके पास, दो सौ सत्तर एम सी क्यूज़ हैं आपके पास, ठीक है। और नेक्स्ट स्टेटमेंट कंक्लूजन, ये सब आपको दिए गए हैं, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताऊंगा आपको जो आपके आने वाले फ्यूचर के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। क्लियर? नेक्स्ट देखिए जैसे मेरे पास इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है, पूरा है आपके पास फोर वन थ्री का, अगर रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन करेंगे सिर्फ थ्री फोर्टी नाइन का, वर्ड बिलिंग फिफ्टी थ्री रुपीज़ का, और यहाँ पे भी छः छः मिनट का ट्रायल दिया गया है, तो इसको आप देख सकते हैं, क्योंकि जब परचेज जब भी करोगे ना, जब अच्छे से देख पाओगे, जब देख नहीं पाओगे तो परचेज कैसे करोगे। क्लियर? तो ये भी फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल है। नेक्स्ट देखिए मेरे पास क्या है, अंत करने से पहले मैं बताऊं, ये रैंक होल्डर्स हैं सारे बच्चे, आपको दिखे जाएगा जैसे मिस्टर स्पर्श यादव है हमारे दो हज़ार तेईस के ऑल ओवर इंडिया रैंक 51 है इनका, जैसे 56 रैंक अर्णब मिश्रा ने लिया, ठीक है। ये सब 2023 की सिलेक्शन है 2020 तक की। क्लियर? और अगर मेरी बातों में भरोसा ना हो तो ये उन बच्चों ने लिखा हुआ है जो आपको सिलेक्शन की फोटोज दिख रही हैं यहाँ पे। जो बच्चे यूपीएससी में ऑलरेडी सिलेक्टेड आईएएस बन चुके हैं, ये उन बच्चों ने लिखा हुआ, तो इसको पढ़ना मत भूलिए, कोर्स लेना मत लो, बट इसको जरूर पढ़ो, आपको बहुत कुछ पता चलेगा कि कैसे तैयारी करनी है, कैसे किसने कहाँ कैसे हेल्प की। क्लियर? तो प्लीज़ फुल कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है आपके पास, आपके पास micro courses और व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। Thank you, please like share and subscribe the channel.